NCERT से रिलेटेड सारे डाउट्स आपके क्लियर करता हूँ। इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि इसमें मैं बताऊंगा इंपॉर्टेंट NCERT बुक्स कौन सी हैं, कि ये न्यू है, ओल्ड है, कौन सी नहीं पढ़नी पढ़नी है। तो डू वॉच दिस वीडियो. इसमें मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा, कौन सी बुक्स बहुत इंपॉर्टेंट होती है, कौन सी बुक छोड़ सकते हो अगर टाइम कम है। तो लेट्स बिगिन, ठीक है। देखो आ, पहले मैं बता देता हूँ, दो चीज़ें हैं बेसिकली। देखो NCERT लगभग 35 36 टोटल बुक्स होती हैं, ठीक है ना, सारी NCERTs को मिला के, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी, सारे सब्जेक्ट्स को मिला के। लेकिन अगर आप दो तीन साल बाद एग्जाम दोगे तो तो मैं कहता हूँ कि आपको सारी बुक्स पढ़नी चाहिए, बिकॉज आपको मुश्किल से छः से आठ महीने लगेगा if you study all the NCERTs, और जो कि ठीक है, it won't take much time. लेकिन जो अगले साल दे रहे हैं, जिनके पास टाइम कम है, जिनका बेसिक्स क्लियर है, तो कुछ बुक्स ऐसी हैं, मुश्किल से दस बारह होंगी, which are very important and which you should read thoroughly and which are very important. तो मैं आप दिखाता हूँ वो कौन सी बुक्स हैं, ठीक है ना। तो NCERT की बुक्स कौन सी जो बहुत ज़रूरी है, जो पढ़नी ही पढ़नी है, अच्छे से पढ़नी है, मैं सीधे दिखाता हूँ कौन सी है बुक्स। देखो ज्योग्राफी से स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। ज्योग्राफी की इलेवेंथ के दो पार्ट हैं, तो इलेवेंथ पहली दूसरी, ठीक है ना। उसके बाद ट्वेल्थ के दो पार्ट हैं, ट्वेल्थ के ह्यूमन ज्योग्राफी और इंडियन पीपल इन इकोनॉमी। तो ज्योग्राफी की चार किताबें हैं जो कि पढ़नी है, विच आर वेरी इंपॉर्टेंट. बाकी सिक्स टू टेन आप छोड़ सकते हो, जो कि अगले साल दे रहे हैं, जो कि जिनके पास टाइम कम है। These are very important books. Polity में दो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इलेवेंथ की, इलेवेंथ में देखो दो किताबें हैं बेसिकली, ये वाली इंपॉर्टेंट है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क। उसके बाद ट्वेल्थ में ये पढ़ सकते हो आप, politics in India since independence, ठीक है ना। दूसरी वाली छोड़ सकते हो जो कि वर्ल्ड पॉलिटिक्स है, but only two books which are very important in polity, ठीक है ना। एक इकोनॉमी की बात करते हैं। इकोनॉमी में दो किताबें हैं, एक तो इलेवेंथ क्लास की, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे आपके बेसिक कंसेप्ट क्लियर होंगे और in depth you will understand. उसके बाद है ट्वेल्थ में दो होती है, माइक्रो मैक्रो। ट्वेल्थ में दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना, एक ही पढ़नी है, माइक्रो को छोड़ सकते हो। ये थोड़ी सी यूनिक किताब है, इन्वायरमेंट की वैसे कोई किताब आती नहीं है, ठीक है ना। तो आईसीएसई बोर्ड की टेंथ क्लास की मैंने पहले स्कूल टाइम में पढ़ी थी, तो this is very good book to clear all your basic concept, तो इसे खरीद सकते हो, ठीक है ना। हालांकि मैंने अभी पढ़ी नहीं है, मुझे नीड नहीं है, बट जिसका इन्वायरमेंट वीक है, जिसको अपने कंसेप्ट्स क्लियर करने हैं, यू कैन, ठीक है ना। बेटा पब्लिकेशंस की इन्वायरमेंट की किताब है। इसके अलावा अगली किताब आती है an introduction to Indian art, एक है पार्ट वन, बस फाइन आर्ट्स के लिए यही किताब पढ़ो and that is more than sufficient. अब हिस्ट्री की बात करते हैं, तो हिस्ट्री में मेरे पे नोट्स हैं नहीं एक्चुअली, काफ़ी पुराने हो गए थे, लेकिन हिस्ट्री की बात करते हैं तो जस्ट ओल्ड NCERTs की जो ट्वेल्थ क्लास है और या फिर तमिलनाडु की पढ़ सकते हो आप, दैट इज़ इट. बस इतनी ही NCERTs आपको पढ़नी है। ये सारी NCERTs वो हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट और ये सारी NCERTs टिप्स में होनी चाहिए। This is what I mean to say. These all are very important NCERTs. जो बाकी NCERTs हैं you just go through them. Time sufficient है जिसके पास सारी NCERTs पढ़ो, बट जिनके पास टाइम कम है बहुत लिमिटेड टाइम है। Then these are the very important NCERTs okay तो गाइस ये uh, काफ़ी इंपॉर्टेंट NCERTs हैं बट uh, इसका मतलब ये नहीं कि अब आप बाकी NCERTs पढ़ना छोड़ दो और सिर्फ इनको ही पढ़ो। मैं अगेन कहूँगा कि पढ़, अगर आपके पास टाइम है तो ट्राई योर बेस्ट कि सारी किताबें पढ़ी जा सकें। जो बाकी हैं उनको just do one reading and just जो इंपॉर्टेंट चीज़ लगती है just note them down, otherwise you can skip it. और जो अगले साल दे रहे हैं इन पे, इन NCERTs पे ज़्यादा फोकस करना and rest you can skip. Time बहुत कम है, बट जो तीन चार साल, दो चार साल बाद दे रहे हैं, एंड मुझे नहीं लगता कि आपको सिर्फ सेलेक्टेड ही पढ़नी चाहिए। जो दो तीन साल बाद दे रहा है you just read all NCERTs। बाकी एक कंफ्यूजन रहता है बहुत लोगों को न्यू और ओल्ड में। न्यू मिले तो न्यू पढ़ो, ओल्ड मिले तो ओल्ड पढ़ो, इतना कोई ज़्यादा डिफरेंस होता नहीं है, थोड़ा अपडेट रहता है वो। बाकी आप स्टैंडर्ड बुक्स में, करंट अफेयर में कवर कर लोगे, it's not a big deal. तो ओल्ड NCERTs हैं तो ओल्ड पढ़ो, न्यू मिल रही है तो न्यू पढ़ो। इतना देखो टेंशन नहीं लेना है। बहुत से बच्चे न्यू ओल्ड ही करते रहते हैं साल भर, साल निकल जाता है, वो न्यू ओल्ड में ही फंसे रहते हैं, न्यू पढ़े कि ओल्ड पढ़े, हमने तो ओल्ड पढ़ी है बट न्यू में पता नहीं ऐसा क्या, ऐसा कुछ नहीं होता है। किताबें लक्ष्मीकांत तो हर एक दो साल में एडिशन बदलता रहता है, तो इसका मतलब ये थोड़ी कि जो चार साल से तैयारी कर रहा है वो न्यू ओल्ड ही करता रहेगा, समझ रहे हो। तो ये छोटी छोटी चीज़ें, just don't focus on these things too much. जितना है just study that and cover your syllabus, that's it.